हेलो। हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, सबने राम राम। आज की आपकी जो क्लास रहेगी पीटी थ्री सिक्सटी फाइव की ज्योग्राफी का अपन इसमें देखेंगे। ये आपकी रिकॉर्डेड क्लास है, तो ये लास्ट क्लास है अपनी इस सीरीज़ की CURRENTAFFAIRS की। आपके लगभग लगभग सारे सब्जेक्ट जो है वो कंप्लीट हो गए हैं और बाकी मैंने अपडेट इसके बारे में पहले बता दी थी। सो now let us start. देखो, सबसे पहले इसमें सी फ्लोर स्प्रेडिंग के बारे में किया गया है। ये वैसे तो आपका स्टैटिक का एक टॉपिक है, बट अभी करंट में अगर अपन देखें तो इसमें क्या न्यूज़ में है कि इसमें जो सी फ्लोर स्प्रेडिंग है वो आपकी स्लो हो गई है बाय थर्टी फाइव परसेंट। तो जो की फाइंडिंग्स हैं वो ये है कि सारे के सारे जो रिजेस हैं वो एक तरीके से मूव नहीं कर रहे, कुछ स्पीड अप तरीके से, कुछ स्लो डाउन हो चुके हैं। ईस्टर्न पैसिफिक में स्पेशली ये स्लो हो रहा है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। एंड जो मेन रीजन है स्लो डाउन के पीछे वो है ग्रोइंग ऑफ द माउंटेन्स और जो मेंटल कन्वेक्शन करंट्स हैं उनमें चेंज होने के कारण। अब इस डायग्राम में आपको दिख रहा होगा, तो ये हमारा हॉटस्पॉट एस्थेनोस्फीयर, लिथोस्फीयर, यहाँ पे आपका डाइवर्जेंट की तरीके से ये बनता है, ट्रेंच में जाके नीचे अपना चला जाता है और ऊपर मैग्मा के फॉर्म में ऊपर फिर से माउंटेन्स अपने के आ जाता है। ठीक है, तो अब इसमें आ, इनके बढ़ने की वजह से हम कह सकते हैं कि आ, जो मूवमेंट है वो अपने आप ही धीरे धीरे कम हो जाती है। ओशियानिक करंट की मूवमेंट भी आप कहेंगे कि कम होगी, इस वजह से ये सारा का सारा आ, जो मामला है वो आ रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब बाकी जैसे प्लेट टेक्टोनिक्स, ठीक है, continental drift, sea floor spreading किसने दी, क्या दी, क्या उनके पॉजिटिव नेगेटिव्स, तो वो सारे आपको याद रखने चाहिए। ठीक है, सेकंड टॉपिक आपका ला नीना, ला नीना एल नीनो, ये दोनों अगेन फिर से आपके स्टैटिक के ही टॉपिक है। एक्चुअली ज्योग्राफी में यही रहेगा कि आपका जो करंट में कोई टॉपिक आएगा स्टैटिक में कैसे है वो आपको पता होना चाहिए। एल नीनो में अब जैसे हम आ, ये नॉर्थ अमेरिका है, <clears throat> ये हमारा साउथ अमेरिका है, तो साउथ अमेरिका में वेस्ट कोस्ट पे या फिर आप बोल सकते हैं कि पैसिफिक में ईस्ट कोस्ट पे आपका जो टेम्परेचर है वो आपका इंक्रीज हो जाता है एल नीनो की कंडीशन में। ला नीना कंडीशन एल नीनो की बिल्कुल ही ऑपोजिट कंडीशन मानी जाती है। ठीक है, अब जैसे अगर यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो प्रेशर आपका लो प्रेशर हो जाता है और यहाँ पे रेनफॉल अच्छा खासा देखने को मिलता है। ठीक है, साउथ अमेरिका में। But on the other hand अगर हम ऑस्ट्रेलिया देखें, इंडिया देखें, तो वहाँ पे रेनफॉल आपका कंपैरेटिवली कम देखने को मिलता है। तो ये मेजर एक चेंज रहता है, जबकि ला नीना में बिल्कुल इसका उल्टा होगा। अभी जो न्यूज़ थी वो ये थी कि आईएमडी ने कहा है कि ला नीना अब आ, लगातार तीसरी बार आपका सितंबर 2020 से शुरू हुआ था, थर्ड ईयर में अब एंटर कर गया, जिसको हम बोल रहे हैं ट्रिपल डिप ला नीना। ला नीना का मतलब होता है लिटिल गर्ल। ठीक है, अब यहाँ पे वेदर पैटर्न जो है वो इसी तरीके से अपना चलेगा। जैसे ये एल नीनो है तो यहाँ पे आप पैसिफिक और ये आ, अगर यहाँ पे अपन देखें तो इसमें उतना क्लियरली पता नहीं चल रहा है। ऊपर मैंने जो आपको बताया है वही आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे सी सरफेस टेम्परेचर जो है ईस्टर्न इक्वेटोरियल पैसिफिक में आपका कंपैरेटिवली कूल रहेगा, जो कि आपका एल नीनो में हॉट रहता है। ठीक है, और प्रेशर आपका हाई रहेगा जो कि लो रहता है आपका एल नीनो के टाइम पे। तो ये रहता है इंडिया और यहाँ पे आपका जो मानसून है वो सप्रेस्ड मानसून देखा जाता है। इन दोनों को मिला के, एल नीनो ला नीना को मिला के हम बोलते हैं ENSO. ENSO is El Nino southern oscillation. Generally चार से पांच साल के बीच में ये वेरी करते हैं। और अगर अपन ला नीना का इम्पैक्ट देखें तो इंडिया के कंटेक्स्ट में मानसून जो है वो कंपैरेटिवली बेटर रहता है, बट अगर हरिकेन और साइक्लोन्स देखें वो आपके बढ़ जाते हैं। उसके अलावा अगर थ्रू आउट द वर्ल्ड अगर अपन देखें तो पेरू, इक्वाडोर, यहाँ पे आपको ड्रोट देखने को मिलेगी, ठीक है, उल्टा हो जाएगा, बिल्कुल एग्जैक्टली उल्टा, तो यहाँ पे रहता है। ऑस्ट्रेलिया में अगेन फ्लड्स ज़्यादा देखने को मिलेंगी, high temperature in the western Pacific, also high temperature India में भी जो देखने को मिल रहा है। तो जो हीट वेव्स इंडिया में भी रिसेंटली पिछले दो तीन साल से ज़्यादा बढ़ी है, उसके पीछे भी जो मेन रीजन है वो आपका क्या है, सेम ला नीना, ठीक है। Next is our topic is Karakoram anomaly. देखो नॉर्मली क्या होता है कि ग्लेशियर जो है वो आपके डिक्रीज हो रहे हैं, रिट्रीट हो रहे हैं, बट काराकोरम में आपके ग्लेशियर जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं बिकॉज वहां पे टेम्परेचर और प्रेशर के वेरिएशंस की वजह से रेनफॉल या फिर हम कह सकते हैं कि स्नोफॉल आपका कंपैरेटिवली ज़्यादा हो रहा है, तो यहाँ पे आपको ग्लेशियर ज़्यादा बनते हुए दिख रहे हैं। तो ये जो कॉन्ट्रास्ट है ग्रोथ में इन द सेंट्रल काराकोरम, इसी को अपन बोलते हैं काराकोरम एनोमली। इसी के लिए ये थ्योरी जो है वो प्रपोज की गई, इसमें टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन के रोल को बताया गया है, जिसमें मेजर जो रीजन है वो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस के कंटेक्स्ट में। वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस हमारे स्पेशली विंटर के टाइम पे आपका ज़्यादा रेनफॉल लेके आती हैं, जैसे हरियाणा और इन सब में भी जो हमारी रबी की क्रॉप्स है उनके पीछे जो ग्रोथ के पीछे एक मेजर रीजन रहता है वो ये रहता है वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस की वजह से। तो ये सारा का सारा ऐसे रहेगा, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। सेकंड जो कंट्रीब्यूशन है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का in the term of the snowfall volume, तो ये भी हमारा कंपैरेटिवली ज़्यादा हो रही है, तो इस वजह से भी है, ठीक है। तो विंटर प्रेसिपिटेशन हमारा ज़्यादा है, तो इस वजह से स्नोफॉल आपकी ज़्यादा एक्युमुलेट हो रही है और ग्लेशियर हमारे ज़्यादा बन रहे हैं काराकोरम में। और काराकोरम से यहाँ तक के एल पी डी जेड, तो ये भी हमें याद रखना है कि काराकोरम, लद्दाख, ज़ंस्कार, पीर पंजाल एंड धुआंधार, ये आपकी नॉर्थ टू साउथ अरेंजमेंट में सारे के सारे रहेंगी। मैप का वीडियो मैं अगेन बता देता हूँ कि मैप के जो वीडियोस हैं वो आपको देखने हैं। प्लेलिस्ट मिशन इम्पॉसिबल की जो प्लेलिस्ट है चैनल पे, उस प्लेलिस्ट में geography maps part one, geography maps part two and current affair four years geography, आपके तीन वीडियोस हैं, अप्रोक्सीमेटली सेवन आवर्स के वीडियोस हैं। अगर आप डेली भी करेंगे तो एक वीक में आपके सारे के सारे मैप्स आराम से हो जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा टाइम निकाल के कर सकते हो, अपना एटलस वगैरह लेके साथ में बैठना, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट में ये है जोशीमठ की लैंड सब्सटेंस से रिलेटेड ये टॉपिक है। तो एक तो लोकेशन हमें पता होना चाहिए कि भाई उत्तराखंड में हरिद्वार, ये है आपका जोशी मठ, बद्रीनाथ, केदारनाथ और भी काफ़ी लोकेशंस पे हम यहाँ से जाते हैं। जैसे इसमें यहाँ पे बताया है it is gateway to Badrinath, Hemkund Sahib या फिर ओली, जो कि एक काफ़ी स्कीइंग फेमस डेस्टिनेशन है। और यहाँ पे जैसे चार जो कार्डिनल मठ थे शंकराचार्य के, तो उसमें से एक ये यहाँ पे है ही अपना बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी, श्रृंगेरी, ये भी अपने रहते हैं, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान में रखना है। तो ये हो जाएंगे।
आर्मी के लिए भी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है क्योंकि यहाँ पे कैंटोनमेंट एरिया है। अब हुआ क्या है कि क्योंकि लैंडस्लाइड सबसिस्टेंस हमें देखने को मिला है तो ये एक डिक्लेयर किया गया landslide and subsidence hit zone. अब इन दोनों में जो अंतर है, देखो ग्रेजुअल सेटलिंग हो रही है, सडन श्रिंकिंग जो है वो आपको देखने को मिल रही है। लैंडस्लाइड जो होती है वो आपकी होती है rapid movements of the soil या फिर रॉक, जबकि जो सबसिस्टेंस है ये आपकी ग्रेजुअल श्रिंकिंग होती है। ऐसा माना जा रहा है कि ये रॉक्स पे नहीं है, यहाँ पे ऑलरेडी जो आपका डेब्रीज था वो आपका था, तो इस वजह से आ, ये सरक रहा है, ठीक है। तो ये एक मेन रीजन है। रिसोर्स एक्सट्रैक्शन में जैसे आपने ग्राउंड वाटर निकालिया, ऑयल निकालिया, गैस निकालिया, तो नीचे वाला जो हिस्सा है वो आपका काफ़ी वीक हो जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर आप अनप्लान्ड तरीके से बनाने लग जाते हो तो ऊपर से जो लोड है जमीन पे वो भी आपका बढ़ जाता है, तो उससे भी क्या होगा, सबसिस्टेंस होगा, ठीक है। तो ये सारे के सारी चीज़ें, टेक्टोनिक मोमेंट्स भी हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हिमालयन रीजन है तो उसमें ये टेक्टोनिक्स भी अपने चलते रहते हैं। अब मेजर जो फैक्टर्स हैं, देखो एक तो मिडिल स्लोप्स में आपके लोकेटेड हैं, ठीक है, बीच में लोकेटेड है तो वो थोड़ा सा <coughs> जाता रहता है, ठीक है। Thick layer of overburden material है, पुराना मटेरियल है वो, उसकी थिक लेयर बनी हुई है, वो उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, इस वजह से भी रहता है। पेरिनियल स्ट्रीम्स यहाँ पे आपकी पाई जाती हैं, जैसे करमनसा, धकनला, ठीक है, ये वेस्ट और ईस्ट में है, जबकि साउथ और नॉर्थ में हमारे पास है धौली गंगा, अलकनंदा, तो ये भी काफी मटेरियल अपने साथ ले जाती हैं, तो वो भी आपका गड़बड़ करता है, ठीक है। Highly weathering of the rocks आपको देखने को मिलती है, तो रॉक्स अगेन हमारी वीक हो जाती हैं, तो फिर से हमें यहाँ पे रॉक्स मतलब लैंडस्लाइड वगैरह देखने को मिलती हैं। और यहाँ पे एक फॉल्ट लाइन भी है, टेक्टोनिक एक्टिविटीज भी चल रही हैं, जैसे हिमालयाज में मान लो यंग फॉल्ट माउंटेन्स है, तो ये भी कन्वर्जेंस जोन भी है, जहाँ पे जो है फॉल्ट लाइन उसको बोल रहे हैं वक्रिता थ्रस्ट, ठीक है, near the main central thrust and Pandukeshwar thrust. तो ये फॉल्ट लाइन्स होती हैं, ये आपस में मूवमेंट करती हैं, तो उसकी वजह से भी ये होता है, ठीक है। इसी में आपकी एक बनाई गई थी महेश चंद्र मिश्रा कमेटी, जिन्होंने इसको पूरा का पूरा असेस किया था और इन्होंने कहा था कि इसकी लोड बेयरिंग कैपेसिटी उतनी हाई नहीं है एंड it could shrink अगर आप इस तरीके से कंटिन्यू रखेंगे तो, और वही रहा और वही अब देखने को हमें मिला। तो unplanned construction, improbable improper water drainage वगैरह ये इसी में ही अपने, ठीक है। तो ये सारा का सारा है। नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा है वो अबाउट आपका साइक्लोन असनी। तो ये एक सवाल कि भाई साइक्लोन उनकी लोकेशन कहाँ कहाँ पे ये रहते हैं, क्या साइक्लोन की फॉर्मेशन की कंडीशन होती है, specially tropical extra tropical cyclone में क्या डिफरेंसेस होते हैं वो आपको पता होना चाहिए स्टैटिक के हिसाब से। इसमें जो है वो अभी देख लेते हैं। देखो साइक्लोन असली जो है वो आपका असनी यह है south east bay of Bengal के रीजन में। तो Asni is the first cyclonic storm in 2022। ये फिर श्रीलंका ने इसका नाम दिया था, इसका मतलब होता है रैथ। ओके, इंडिया ने कुछ नाम सजेस्ट जो करे थे, मतलब वो है घुर्णी, प्रबाहो, झार, मुरासु, ठीक है। अभी अलग अलग पता नहीं कहाँ कहाँ से ये नाम लेके आते हैं, बट स्टिल तो यहाँ पे क्या होता है कि सर्कुलेटरी पैटर्न में ये नाम आपके चलते रहते हैं। कभी कोई कंट्री का नाम आता है, अल्फाबेटिकली इन्होंने अरेंज कर रखे हैं, थर्टीन नेम्स इन्होंने दे रखे हैं थर्टीन कंट्रीज ने, उसमें से ये सेलेक्ट करते रहते हैं। अब देखो ये जो क्लासिफिकेशन ऑफ द साइक्लोन, तो ये आपको पता होना चाहिए कि जैसे मान लो अगर इकतीस से कम किलोमीटर पर आवर आपकी स्पीड है तो हम इसको बोलते हैं लो प्रेशर एरिया। इकतीस से पचास के आसपास चले जाती है तो डिप्रेशन, पचास से साठ में डीप डिप्रेशन है, और साइक्लोनिक स्टॉर्म जो है वो आपका साठ से लेके अट्ठासी के बीच में हम कह सकते हैं सिक्सटी वन टू एटी एट के आसपास ये रहता है। फिर सीवियर आता है, फिर super cyclone. Super cyclone is दो सौ बीस से ज्यादा, सीवियर में अट्ठासी से एक सौ सत्रह के आसपास है, but more than two twenty is super cyclone, ठीक है। तो अब इसके जो फेवरेबल कंडीशन है वो आपकी क्या रहेंगे, देखो सबसे पहला तो आपका है टेम्परेचर। टेम्परेचर सत्ताईस से ज्यादा होना चाहिए। टेम्परेचर ज्यादा होने की वजह से आपका लो प्रेशर जोन यहाँ पे बनेगा। कोरियोलिस फोर्स ये आपकी मूवमेंट में हेल्प करेंगे, साइक्लोनिक मूवमेंट में। जो हमारा ट्रॉपिकल है वो आपका ईस्ट टू वेस्ट मूव करता है, जबकि एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल जो हमारा टेम्परेट रीजन में रहता है वो वेस्ट टू ईस्ट मूव करता है, ठीक है, यहाँ पे। और फिर जो वर्टिकल विंड्स है उनकी स्पीड में वेरिएशन की वजह से भी लो प्रेशर एरिया हमारा क्रिएट होता है। आई होती है जो कि डिफेक्ट बोला जाता है, ठीक है। हाई प्रेशर जोन जो रहता है यहाँ पे शांत आपकी आ, वो रहती है एयर। तो साइक्लोन का जैसे लैंडफॉल होता है तो वो पूरा का पूरा एरिया वहाँ पे साइक्लोन आता है, बट कुछ टाइम के लिए जब आई वाला पोर्शन लैंडफॉल करता है तो शांत हो जाता है। तो ये भी ध्यान रखना है। फिर दोबारा से क्योंकि जो सेकंड पार्ट ऑफ साइक्लोन है वो भी आता है तो वो आ, उस टाइम पे बाहर नहीं निकालना चाहिए, ठीक है। अब ये सारी चीजें पता चल गई हैं, सैटेलाइट के थ्रू भी हमें पता चल जाता है। Now if we see naming of the cyclone कैसे करी जाती है, तो हमारे पास छह रीजनल स्पेशलाइज्ड मेटेरोलॉजिकल सेंटर्स हैं, जिसमें से एक हमारा आईएमडी है और पांच और रीजनल साइक्लोन वार्निंग सेंटर्स हमारे हैं। तो इनकी नेमिंग जो है सितंबर दो हज़ार चार से आपकी शुरू हो चुकी है बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में। इसी के रिगार्डिंग हमारे दो तीन इफेक्ट्स हैं, उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। एक है फ्यूजीवारा इफेक्ट। बेसिकली क्या है कि दो साइक्लोन्स वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं, जैसे यहाँ पे हुआ था Hinnamnor and Gardo, they were interacting, तो इसको बोलते हैं फुजीवारा इफेक्ट। तो या तो अब देखो इसके लिए कंडीशंस क्या है, पहला साइक्लोन सेम ओशन रीजन में बने हो, सेम टाइम में बने हो, ठीक है। सेकंड, उनकी जो आई है कम से कम मतलब लेस देन फोर्टीन हंड्रेड में हो, अगर फोर्टीन हंड्रेड से ज्यादा है तो वो अपने सेपरेटली ही रहेंगे, ठीक है, वो इंटरेक्ट करने के चांसेस कंपैरेटिवली कम रहते हैं। इंटेंसिटी जो है that could vary between a depression, वो आपकी रहती है। Wind speed 63 kilometre per hour और सुपर साइक्लोन जैसे कि 209 पर आवर, तो विंड में भी वेरिएशन है आपका, डिस्टेंस में चौदह सौ से कम है तो वो इंटरेक्ट करते हैं, तो उससे होगा क्या, सबसे पहला या तो वो अपना ट्रैक जो है या फिर इंटेंसिटी वो जो चेंज कर लेते हैं, ठीक है, दोनों आपस में इंटरेक्ट करेंगे, कॉम्प्लेक्स सा फिनोमेना रहता है, बट ऐसा भी हो सकता है कि दोनों मर्ज भी कर जाए और एक बड़ा साइक्लोन भी बना दे, ठीक है। तो ये रहेगा फ्यूजीवारा इफेक्ट। सेकंड हमारे पास है वोराक टेक्निक, ठीक है, D most of the time इस टाइप में साइलेंट ही मिलता है, आई डोंट नो कि यहाँ पे साइलेंट है या नहीं है, तो मैं साइलेंट लेके ही चल रहा हूँ। वोराक इफेक्ट, देखो ये एक यूएस के मेट्रोलॉजिस्ट थे वर्नोन वोराक, ठीक है, इन्होंने इस टेक्निक को डेवलप किया था बेसिकली मेजर करने के लिए। तो ये एक स्टैटिस्टिकल मेथड है जो कि इंटेंसिटी ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन को मेजर करता है based on the cloud pattern जो हम सैटेलाइट से ऊपर से अपना देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे अलग-अलग स्केल में अपना रहता है वन टू एट और इसमें पॉइंट फाइव का एक इंटरवल रहता है, इनको बोलते हैं टी नंबर्स, टीसी, ठीक है। तो ये होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के लिए। तो यहाँ पे फाइनल आउटपुट जो है वो करंट इंटेंसिटी आपको बताया जाता है सीआई नंबर के थ्रू। तो करंट इंटेंसिटी बताई जाएगी सीआई नंबर के थ्रू, और ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के लिए हमारा रहता है वोराक टेक्निक, इंटेंसिटी को आपका बताएगा। नेक्स्ट है हमारा बॉम्ब साइक्लोन। देखो इसको बोला जाता है एक्सप्लोजिव साइक्लोजेनेसिस, ये एक मेट्रोलॉजिकल फिनोमेना है। अगेन लो प्रेशर सिस्टम है क्योंकि साइक्लोन में वही रहता है। अचानक से rapid and drastic drop in the atmospheric pressure, same, ठीक है। तो लो प्रेशर एकदम से आपका क्रिएट हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग विंड्स जनरेट होंगी, ठीक है, heavy snowfall, strong winds, thunderstorm, severe weather conditions, ये सारी की सारी यहाँ पे देखने को मिलती हैं। मोस्टली ये विंटर मंथ में ही देखने को मिलता है, समर में भी हो सकता है बट जनरली विंटर में ही ज्यादातर देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि दूसरों में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि नॉट ओनली, ऐसा नहीं है कि ओनली विंटर है, ठीक है, विंटर भी है और भी है। तो ये है मिड लैटिट्यूड में ये जनरली पाया जाता है। एक और हमारा न्यूज में था साइक्लोन मैंडोस। मैंडोस जो है वो Tamil Nadu and southern part of Andhra Pradesh में आया था। ये नाम है यूएई का दिया हुआ, ठीक है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है सीडीआरआई। सीडीआरआई क्या है? Coalition for disaster resilient infrastructure. तो मतलब एक कोएलिशन है डिजास्टर के रेजिलिएंट हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बनानी है, स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर आपकी बनानी है। तो यहाँ पे रिसेंटली अब आपसे पूछा जा सकता है कि व्हाट इज हेडक्वार्टर एग्रीमेंट और ये किस रिगार्डिंग था। तो इंडिया ने साइन किया है headquarter agreement with the CDRI. तो अब क्या है कि इंडिया में भी मतलब अपने को इस टाइप से ध्यान रखना है, ठीक है। ओके, हाँ, तो इसमें अपने को इंडिया देखो ये बेसिकली यहाँ पे कुछ कुछ इन्होंने दे रखा है, उतना काम का तो अपना है नहीं कि भाई आ, मतलब बेसिकली इंटरनेशनल लीगल पर्सनैलिटी। तो इसमें जो सीडीआरआई के होते हैं इसमें ये किया जाता है इंटरनेशनल लीगल पर्सनैलिटी। ये होता है कि ऐसी एंटिटी जिसके पास राइट्स है, ऑब्लिगेशन है अंडर पब्लिक इंटरनेशनल लॉ। इसमें स्टेट भी हो सकते हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी हो सकते हैं, एनडीओ एनजीओज भी हो सकते हैं। तो ये अलाउ करता है सीडीआरआई को कि आप एक्सपर्ट्स वगैरह भेज सकते हो किसी भी कंट्री में, ठीक है, फंड्स भेज सकते हैं, टेक्निकल एक्सपर्टीज भेज सकते हैं, इंटरनेशनल एंगेजमेंट अपना बढ़ा सकते हो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा डिजास्टर्स को प्रिवेंट और मैनेज किया जा सके, ठीक है। अब about headquarter agreement, number one, ये एक इंटरनेशनल It is an agreement between international organisation and the host state. जैसे मान लो इंडिया ने भी साइन किया तो India is a host state. ये डिटरमाइन करता है कि प्रिविलेजेस या इम्यूनिटी जो भी नेसेसरी है इसकी अच्छी फंक्शनिंग के लिए। तो यहाँ पे it enables CDRI to pursue function internationally, तो उसको अधिकार, इम्यूनिटी, प्रिविलेजेस मिल जाते हैं under section 3 of United Nation Privilege Act, ठीक है। तो उसमें ये इनको दे दिया जाता है साइनिंग के बाद। तो इंडिया ने एनेक्ट कर ही लिया है, तो it is giving the effect to the convention on privileges and immunity to the UN, जो कि अडॉप्ट किया था यूएन जनरल असेंबली 1946 में। Now if you look at CDRI, CDRI में अपना क्या क्या रहेगा, देखो पहला तो ये ग्लोबल पार्टनरशिप है नेशनल गवर्नमेंट्स के बीच में 2019 में, ठीक है। तो यहाँ पे अपना इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने एट यूएन क्लाइमेट समिट में इसको लॉन्च किया था। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। अब बेसिकली ये बात वही कर रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलिएंट बने, क्लाइमेट डिजास्टर रिस्क से कैसे बचा जा सकता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हमारी कैसे हो सकती है। नाउ यहाँ पे देखो कितने अब अलग अलग वेरिएशन है कंपोजिशन में, 31 कंट्रीज हैं, है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, दो प्राइवेट सेक्टर आपकी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो ये सारा का सारा आपका रहेगा, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नाउ नेक्स्ट इज, जैसे प्राइम मिनिस्टर का इसमें फोर्थ एडिशन में एड्रेस रहा सीडीआरआई का, तो बेसिकली आ, इसकी देखो जो सीडीआरआई है, सीडीआरआई की एनुअल कॉन्फ्रेंस जो होती है उसको बोलते हैं अपन आई सीडीआरआई, मतलब international conference on disaster resilient infrastructure. I CDRI annual international conference of the CDRI. Global discourse को बेटर बनाने के लिए ये सारा का सारा होता है common things. Next is our global platform for disaster risk reduction 2022। इसकी सेवेंथ सेशन हुआ था बाली इंडोनेशिया में। बेसिकली जैसे अपना डिजास्टर रिस्क रिडक्शन में हमारा है सेंडाई फ्रेमवर्क, सेंडाई फ्रेमवर्क के बारे में ये बातें करते हैं, बैठते हैं और ज़्यादा मतलब कोऑपरेशन की बातें होती हैं। तो ये जीपी 2022, तो ग्लोबल प्लेटफॉर्म जो है 2022, ये एक आपका ग्लोबल फोरम है to assess and discuss the progress of Sendai framework कैसे चल रही है। तो इन्होंने ये करा कि भाई बेसिकली बात करते हैं कि कोई भी आपका पीछे नहीं छूटना चाहिए, disaster risk reduction policies planning, ठीक है, कॉमन ऑब्जेक्टिव लेके, तो ये जनरल बातें हैं, कैपेसिटी वगैरह बढ़ानी है, ये सब चलता ही रहेगा, ठीक है। यूएनडीआरआर, देखो United Nation disaster risk reduction, ये आपका कस्टोडियन है। It is a United Nation system of focal point for disaster risk reduction and it is also custodian of Sendai framework. ये चीज याद रखेंगे। पोस्ट 2015 आपका सेंडाई फ्रेमवर्क आया था 2015 के बाद, ठीक है। मेंस में भी ये सवाल आया था सेंडाई का, याद रखना, ठीक है। अदर जो न्यूज है, एक है earthquake observatory, ministry of earth science ने उधमपुर में जम्मू एंड कश्मीर में सिस्मोलॉजिक ऑब्जर्वेटरी बनाई है। लोकेशन याद रखनी है, ये इंडिया की वन फिफ्टी थर्ड आपका सिस्मिक स्टेशन है। उधमपुर जो है वो अगेन आपका दो मेजर सिस्मोलॉजिकल फॉल्ट्स के बीच में है, एक है मेन फ्रंटल फॉल्ट, एक है मेन बाउंड्री फॉल्ट। मतलब यहाँ से डाटा वगैरह रिकॉर्ड किया जाएगा, बताया जाएगा कि क्या चल रहा है और ये सोर्स, ठीक है। अगेन अंदर क्या चल रहा है, ठीक है, सिस्मोलॉजिकल एक्टिविटीज कैसे चल रही हैं, ये सारी बातें यहाँ पे रहती हैं। सेकंड इज हमारा डिरेंचो। देखो डिरेंचो आपका क्या है, ये आ, यहाँ पे यूएसए में आपका एक स्टॉर्म आया है डिरेंचो, जिसने स्काईज को ग्रीन कलर दे दिया है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि डेरेंचो क्या था, न्यूज में था, तो US storm, green colour sky, green colour किसकी वजह से है, वाटर की ज्यादा प्रेजेंस होने की वजह से ये ग्रीन दिख रहा है, ठीक है। वाइड स्प्रेड है, लॉन्ग लिव्ड है, स्ट्रेट लाइन विंड स्टॉर्म ये आपका है, ठीक है। यहाँ पे थंडरस्टॉर्म विंड्स आपको देखने को मिल रही है, बट टोर्नेडो में जो हमें मूवमेंट ऑफ द विंड्स दिखता है वो यहाँ पे नहीं देखने को मिलता, ठीक है। विंड का जो गस्ट है वो अराउंड अराउंड 93 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से ये चलती हैं और वार्म वेदर फिनोमेना में ये हमारा रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एवलांचे मॉनिटरिंग रेडार, नाम से ही पता चल रहा है एवलांचे को मॉनिटर करेगा। First of its kind in India, कहाँ पे एस्टेब्लिश कर रहे हैं, नॉर्थ सिक्किम में ये आपका इंस्टॉल किया गया। ये डिटेक्ट करेगा एवलांचे को तीन सेकंड के अंदर अंदर, जैसे ही शुरू होगा विद इन थ्री सेकंड ये आप बता देगा। और ये किसने किया है, ऑपरेशन बनाया है बाय द आर्मी एंड, पहला तो आर्मी हो गया, सेकंड क्या है डीजीआरई। डीजीआरई क्या है, defence geo informatics research establishment, ये एक लेबोरेटरी है अंडर डीआरडीओ, तो ये मिलके बना रहे हैं इसको। अगला हमारा क्या है, नाम से ही पता चल रहा है, South Asian drought monitoring system, कोई बात नहीं, इसको डेवलप किया है International Water Management Institute and ICAR, Indian Council of Agriculture Research ने। बेसिकली ड्रोट के मैनेजमेंट पे बात करेगा, मिटिगेशन पे बात करेगा, एग्रीकल्चर, वाटर रिसोर्सेज इनके बारे में बताएगा। इसको टेस्ट किया गया India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, Maldives, Afghanistan and Bhutan, मतलब सारे के सारी जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं, बेसिकली शार्क के जो मेंबर्स हैं उनको मिला के यहाँ पे किया गया। ये आपसे पूछा जा सकता है, ये ध्यान रखें, ठीक है। दामिनी ऐप, तो होम मिनिस्टर ने स्ट्रेस किया है कि दामिनी ऐप को लोकल लैंग्वेजेस में आपका बताया जाए। दामिनी, दामिनी क्या होता है, लाइटनिंग, तो लाइटनिंग के बारे में बताता है थ्री आवर्स इन एडवांस, सारी की सारी लाइटनिंग एक्टिविटीज को under the twenty kilometre and forty kilometre radius, एक आदमी के इतने किलोमीटर में कभी भी क-, कुछ भी आ सकती है। डेवलप किसने किया है, दोनों याद रखेंगे, IITM Pune and Earth System Science Organisation, ये आपका किसके अंदर है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर ये हमारा पाया जाता है। तो ये हमारे हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा टॉपिक जो है इट इज अबाउट आपका रिपोर्ट एंड इंडेक्सेस। तो ये टॉपिक अभी अपन देख लेते हैं। देखो अब इसमें ज़्यादा बहुत सारी हो जाती हैं, सारी याद नहीं रहेंगी। देखो U N D R R disaster risk reduction जो है उसकी रिपोर्ट है, global assessment report on disaster risk reduction, नाम से ही पता चल रहा है तो इसी की होगी। अर्ली वार्निंग सिस्टम भी, क्योंकि अर्ली वार्निंग किस में है, डिजास्टर में, तो ये भी इसी की ही है, ठीक है। बायनियल यूएनडीडीआर की है। बस इतना ही मोटा मोटा मैंने मार्क कर रखा है, बट जितना काम का है उतना ही याद रखेंगे, बस इतना ही याद रखोगे, ठीक है।
इसमें एक्चुअली एसडीजी का डाटा बेसिकली डिजास्टर के टाइम पे जेंडर बेस्ड जो वायलेंस है वो कंपैरेटिवली बढ़ जाता है, तो उसको भी ये नोट कर रहे हैं, ठीक है। अब इसमें सेकंड वाला जो है हमारा अर्ली वार्निंग, इसमें यूएनडीडीआर के साथ साथ डब्ल्यूएमओ भी आपकी इंक्लूडेड है, ये याद रखें, ठीक है। बस अगला हमारा क्या है, ये है हमारी मौमलू केव, ठीक है, माउमलू केव मेघालय की है और स्टैलेग्मेटाइट आपकी केव्स हैं, ये आ, कई बार आती रहती है। तो ये जो केव्स हैं इनको लिस्ट किया गया है फर्स्ट हंड्रेड आईयूजीएस में। आईयूजीएस क्या है? International union of geological sciences, इसकी बनाई गई है geological sites in the world, तो उसमें इसको डाला गया है, ठीक है। तो बेसिकली जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट ये बनाई गई है आईयूजीएस ने। ये है क्या? It is a key place जहां पे जियोलॉजिकल एलिमेंट्स प्रोसेसेस आपके आते रहते हैं ऑफ साइंटिफिक इंटरनेशनल रेलेवेंस। तो यहाँ पे अब इससे एक सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूशन मिलेगा जियोलॉजिकल साइंस और थ्योरीज हिस्ट्री को इवोल्व करने में, ये चीज याद रखेंगे, ठीक है। अब जैसे हाँ, ये प्रोजेक्ट है, project international geo science programme 731, ठीक है, और ये एक नॉलेज हब है हमारा यूनेस्को का भी। आ, इसमें सारी तरीके की साइट जैसे कि टेक्टोनिक एक्टिविटीज, ठीक है, स्ट्रेटोग्राफिकल, सेडिमेंट्रीज, रॉक्स से रिलेटेड, पेट्रोलॉजिकल, मिनरलोजिकल, जियोमॉर्फोलॉजिकल, मोटा मोटा वैसे ध्यान रखो, ठीक है, ये आपकी इसमें आ जाती है। नाउ अब जैसे अपने पास आया आईयूजीएस, तो हमें आईयूजीएस के बारे में थोड़ा सा देखना है। International union of geological sciences, ये है one of the world's largest scientific organisation of geo scientist, found करी गई थी 1961 में। बेसिकली जियोलॉजिकल जो प्रॉब्लम्स है उनको ये स्टडी करता है, ठीक है, and it is a member of international science council. अगला हमारे पास इसमें है, एक सेकेंड, केव्स। केव्स के बारे में अपन देख लेते हैं। देखो ये इंडियन सबकॉन्टिनेंट की फोर्थ लॉन्गेस्ट केव्स है, सेवन किलोमीटर इनकी लंबाई है। माउमुल्लू के नाम से जाना जाता है या क्रेम माउमुल्लू, ठीक है, इनके नाम से भी जाना जाता है, क्रेम भी लगा। लोकेशन कहाँ है इसकी? शोहरा, चेरापूंजी के नाम से इसको जाना जाता है। ईस्ट खासी हिल में है, मेघालय में। लेफ्टिनेंट यूल ने 1884 में इसको डिस्कवर किया था। 4503 एल्टीट्यूड पे ये पाई जाती है। मेघालयन एज से ये बिलोंग करती है। मेघालयन एज अभी रिसेंटली आपके टाइम स्केल में ऐड हुई थी, ये ध्यान रखेंगे। स्टैलेग्टाइट, लेग इज नीचे, फ्लोर से ऊपर की तरफ आती हुई ये केव्स हैं। आ, इसमें कैल्शियम कार्बोनेट या फिर जो स्ट्रक्चर्स हैं वो ऊपर की तरफ आते हुए ऐसे रहते हैं, ठीक है, अपवर्ड ग्रोइंग माउंट्स है। मेघालयन एज के बारे में यहाँ पे दे रखा है कि भाई मोस्ट रिसेंट एक तो सब डिवीजन है, बयालीस सौ ईयर अगो के आसपास ये हमारा शुरू हुआ था।
एग्रीकल्चर जो सोसाइटी है उसमें एब्रप्ट क्रिटिकल ड्रॉट और कूलिंग देखने को मिली थी। तो यहाँ पे काफ़ी सिविलाइजेशंस का कोलैप्स हुआ इसी के दौरान, मेघालय मेघालयन एज के दौरान, ठीक है। जैसे कि Egypt, Greece, Syria, Palestine, Mesopotamia and IVC also. और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज हैं जैसे मीयू फ्रंट। देखो ऑल इंडिया जून का जो रेनफॉल था वो थोड़ा सा कम रहा, 152, 165 रहता है। तो इन्होंने कहा कि एक बनता है मीयू फ्रंट, ये एक एक्टिव रेनफॉल स्पेल है over western Pacific, western Pacific या फिर ईस्टर्न चाइना हम बोल सकते हैं, जो मॉइस्चर ड्राइव करता है फ्रॉम इंडियन रीजन, इंडियन में फिर उसकी वजह से कम हो जाता है, ठीक है। ऐसे ही एक हमारे पास है एम जे ओ, ये पुराना भी है, मैडन जूलियन ऑक्सिलेशन। तो it remained phased out, out of phase and did not bring much rainfall over India. ये एक rain bearing eastward propagating inter seasonal circulation है। तो एम जे ओ जो है वो रेन लेके आता है, ठीक है। और जो हमारा मी यू है, मी एंड यू, ठीक है, तो वो कम करता है रेन को, ठीक है। When me and you are together तो रेनफॉल कम होगी, ऐसा याद रखो। देखो अगला है Azores high. Azores high again, तो <clears throat> एक्सट्रीमली लार्ज एजोरिस हाई आपका बना है, resulted in abnormally dry condition, कहाँ पे? वेस्टर्न मेडिटेरेनियन में। अब इसमें आइबेरियन पेनिनसुला, स्पेन, पोर्तुगीज वाला रीजन भी आपका आ गया है। देखो अब जब रेनफॉल कम हो रहा है, हाई इज हाई प्रेशर, तो ये एक सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर सिस्टम है, ड्राई एयर रहती है, ठीक है, एंटी साइक्लोनिक विंड है, यानी साइक्लोन से बिल्कुल उल्टा सिस्टम यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। अगला है हमारा हाइड्रोलिक फ्रैकिंग। अब ये वैसे तो काफ़ी पुराना है, फ्रैकिंग मतलब जैसे इसमें बैन लगाया हुआ था इंग्लैंड पे, उसको थोड़ा सा लिफ्ट किया गया इसलिए न्यूज़ में था। अब जैसे ये दिख रहा है आपको, तो ये वेल है, वेल के अंदर ऐसे अपना ये जाता है और काफ़ी मटेरियल अंदर भेज दिया जाता है, वाटर भेज दिया जाता है, ठीक है। और भी इसमें जैसे guar gum, cluster bean powder ये ऐड किया जाता है। अब ये क्या करते हैं, अंदर जाके पानी की वजह से ये एक्सपेंड कर जाता है, एक्सपेंशन की वजह से क्रैक्स ओपन होते हैं और गैस आपकी बाहर निकलती है जिसको अपना ले लिया जाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली ये प्रोसेस रहता है, बट इससे ट्रेमर वगैरह भी आ सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है प्लेसेस इन न्यूज़। यहाँ पे बहुत सारे प्लेसेस मिलेंगे, जो जो काम के हैं वो मैं बताता हुआ चलूंगा, ज़्यादा वो नहीं करना, ठीक है। देखो एक है उत्तराखंड में, उत्तराखंड में क्या न्यूज़ में था, यंगती कुती वैली, ठीक है, ये याद रखेंगे। तो ये एक तो ध्यान में रखना है। मल्टीपल ग्लेशियल एडवांसेस यहाँ पे नोट करे गए हैं। Banni grassland very very important, Gujarat में है।
यहाँ पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इसको रिस्टोर किया है। एशिया का largest and the finest grassland Kutch district में आपका पाया जाता है। थर्ड मोरबी, आपने सुना ही होगा ब्रिज कोलैप्स हुआ था, तो ये है मचुचू रिवर पे आपका पाया जाता है मोरबी, ठीक है। Next is our Ken Betwa link, ये ऑलरेडी पूछा जा चुका है। ये आपका फर्स्ट प्रोजेक्ट है आपका इंटरलिंकिंग को लेकर नेशनल पर्सपेक्टिव का। पंबन ब्रिज, तो ये तमिलनाडु का है, इंडिया का first vertical lift sea bridge है, डेवलप किया है रेलवे विकास निगम लिमिटेड ने, पंबम, ठीक है, पंबम लोकेशन ही है, पंबम आइलैंड भी है। Next is our Great Nicobar, Andaman and Nicobar, तो ये भी न्यूज में रहा है। यहाँ पे इंदिरा पॉइंट, ये आपको ध्यान रखना है कि इंडिया का सदर्न मोस्ट पॉइंट आपका कौन सा है, इंदिरा पॉइंट। और यहाँ पे एनवायरनमेंट में अपन ने ऊपर भी देखा था कि क्लियरेंस मिली है बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को, एयरपोर्ट और जैसे एक एनर्जी प्रोजेक्ट भी है उसको भी यहाँ पे क्लियरेंस मिली। Next is Andaman and Nicobar. Barren island already आपसे पूछा गया था, ये आपका अंडमान एंड निकोबार में है, the only confirmed active volcano in the South Asia और इंडिया वी कैन से, ठीक है। अब ऑप्शन में वहां पे दिया गया था कि इट इज एन इनएक्टिव या फिर बहुत पहले हुआ था इस टाइप से, तो वो ध्यान रखेंगे। मौसिनराम चेरापूंजी, यहाँ पे रेनफॉल सबसे ज़्यादा होता है, तो ये इसलिए न्यूज़ में थे, ये इतने आ गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है रिवर जो न्यूज़ में थी, ये ध्यान रखेंगे थोड़ी थोड़ी। देखो चिनाब, चिनाब के बारे में अपने काफ़ी प्रोजेक्ट देखे थे, रातले कवार, ये दोनों याद रखने हैं। फिर साबरमती, साबरमती पे बनाया है अटल ब्रिज, इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं बहुत सारी, कोई ज़्यादा उतना वो नहीं है, थोड़ा थोड़ा देख लो। देखो सेई, वक्कल, हरनव, हतमती, वटरक, ये इसकी ट्रिब्यूटरीज, कुछ कुछ याद रह जाएंगी, कुछ कुछ नहीं रहेंगे। नर्मदा, तो नर्मदा पे प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है भुज मंडावी नर्मदा ब्रांच कैनाल, ये सरदार सरोवर डैम से आपका ये लेके आएगी पानी। अगेन यहाँ पे नर्मदा की जो आपकी ट्रिब्यूटरीज हैं वो है बुरनेर, नर्मदा की याद रख लेना, बंजर, डूडी, कुंडी, हिरन, कोलार, पूरी, हथनी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कर्नाटक में Bedti river and Varada river, ये कर्नाटका की है, बस इतना ही याद रखो कि परिणेता ये आपकी गोदावरी की है, ट्रिब्यूटरी ऑफ गोदावरी, ये याद रखेंगे, तेलंगाना, ठीक है। Next is Shukapika river, Shukapika ये महानदी की है, ये उड़ीसा। खुशियारा, खुशियारा बराक की है, बराक की है खुशियारा, ठीक है, ये हो जाएगी। कामेंग, कामेंग अगेन ये आपकी ब्रह्मपुत्रा की, बस इतना ही ध्यान रखोगे। नेक्स्ट इंटरनेशनली कुछ ज्योग्राफिकल फीचर्स आपके न्यूज़ में थे, कुछ पुराने हैं कुछ नए हो सकते हैं। देखो अब इसमें देखो, एक तो ये है मोना लोआ हवाई, ये है लोकेशन यहाँ पे, ये काफ़ी न्यूज़ में रहता ही है। ग्रेट लेक्स ऑफ अमेरिका, ये भी अपन पढ़ते हैं।
पंतनल वेटलैंड, ठीक है, साउथ अमेरिका, बस इतना ही याद रख लेना कि यहाँ पे मैंने पंतनल कुछ याद किया था बस। आइसलैंड की कैपिटल है रेकज्वैक, ठीक है, रेकजाविक, तो ये थोड़ा सा याद रख सकते हो इसको। लेक सावा, ओके, ये है यहाँ पे एफ, आ, ये तो हमारा इधर हो जाएगी अफ्रीका, वेस्ट एशिया में। फिर है हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये तो वैसे ही है। लेक मंचार, लेक मंचार थोड़ा सा याद रखोगे, इसमें मैं दिखा देता हूँ, ये नहीं है अभी तो शायद बंद हो गया। लेक मंचार आपके पाकिस्तान की है, और आपको ये याद रखना है कि इसमें फ्लडिंग की वजह से, क्योंकि पाकिस्तान में फ्लड आए थे तो इसका जो पानी है वो इंक्रीज हुआ है। मोस्ट ऑफ द टाइम कोई चीज़ न्यूज़ में रहती है उसका डिक्रीज होता हुआ से दिखता है, बट यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। रिवर सेती, ये करनाली के पास है, नेपाल और इंडिया बॉर्डर से निकलती है रिवर सेती, ये याद रखेंगे। Khuvsgul lake national park, again Mongolia, ठीक है, मंगोलिया और यहाँ पे रशिया के बॉर्डर पे। शिवालाचू वोल्केनो, ये है हमारे यहाँ पे कामचटका पेनिनसुला रशिया, ये याद रखोगे। टोंगा वोल्केनो, ठीक है, तस्मेनियन ऑस्ट्रेलिया, जावा आइलैंड तो है ही, यहाँ पे एक और वोल्केनो है, ये दोनों सेम ही हो गए तो ये मे बी मिसप्रिंट है, इसको थोड़ा सा एक बार कंफर्म कर लेना, ठीक है। मुझे लग रहा है ये वाला ज़्यादा ठीक है, ये वाला गलत है। कंट्रीज इन न्यूज़, देखो अब इस टाइप के क्वेश्चन आए थे पिछली बार, बट इस बार आए जरूरी नहीं है, कम चांसेस रहते हैं, UPSC रिपीट नहीं करती है, बट स्टिल देखिए इटली, इटली हमें पता ही है, ये इटली हो गया, स्विट्जरलैंड, जर्मनी, यहाँ पे बीच में आ ही रहा है। इसमें देखो Tyrrhenian Sea, Adriatic Sea, Mediterranean Sea, ठीक है, ए एम टी या मैट कर सकते हो, मैट एम ए टी, मैट पे इटली, एम ए टी, मैट पे इटली लिखा हुआ है, मैट पे, ठीक है, ऐसे कुछ याद कर लो। रोम इसकी राजधानी हो गई। तो ये न्यूज में क्या होता है, the largest lake, Lake Garda drops to the new historical low amidst extreme drought. तो लेक गर्डा याद रखेंगे, इटली में है बस। <coughs> अगला हमारा न्यूज में है रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, देखो ये इधर दिख रहा है, वन सेकेंड, वेस्ट अफ्रीका में रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, ये हमारा जो ग्रीन ब्लू ब्लू दिख रहा है ये है रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। ये क्यों न्यूज में था? First ever marine protected area इसको मिला है इसलिए न्यूज में था। ये देखो ये छोटू सा है, Equatorial Guinea, Gabon, Democratic Republic of Congo ये इधर है, ये भी इसका छोटा सा हिस्सा यहाँ पे है, ठीक है, अंगोला।
जाम्बिया, इराक, इराक आपके न्यूज में था, the sky turn orange due to dust storm driven by Shamal. Shamal क्या है? नॉर्थ वेस्टर्ली विंड्स हैं जो यहाँ पे आती हैं, तो ये थोड़ा सा याद रखेंगे। शमल इराक में ऐसे आई थी। फिलीपींस में स्टॉर्म नालगए, इसकी वजह से फ्लड और मड स्लाइड्स देखने को मिली हैं, ये देखो, ठीक है। <clears throat> ये थोड़ा थोड़ा याद रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए लूजोन स्ट्रेट है, ये मैनिला इसकी राजधानी हो गई है, इधर है Luzon strait, Pacific Ocean, South China Sea, इन दोनों के बीच में। अगला है हमारा इनिशिएटिव लॉन्च्ड ड्यूरिंग कॉप 27। अब यहाँ पे बहुत सारे हैं, ज़्यादा कुछ रेलेवेंट मुझे मिला नहीं, बस हाँ मोटा मोटा एम फॉर क्लाइमेट की फुल फॉर्म पता होना चाहिए, एग्रीकल्चर इनोवेशन फॉर क्लाइमेट। क्या इंडिया मेंबर है? नो। यूए और यूएस, अब इसमें ज़्यादातर क्या है, एक कंट्री दो कंट्रीज ने मिलकर बनाया है कॉप 27 के टाइम पे, तो यूएस सारे कॉप 27 के इन्होंने मिलकर बनाया कि भाई इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे, चलो ठीक बढ़ा लेना। आई कैन, आई कैन क्या है? Initiative on nutrition and the climate change, ये किसका है? इजिप्ट का, डब्ल्यू एच ओ और एफ ए ओ के साथ। नॉट मच रेलेवेंट, ठीक है। ड्रोट रेजिलियंस के लिए इंटरनेशनल ड्रोट रेजिलियंस अलायंस, ये स्पेन और सेनेगल का है, India is not a member. FAST याद रख लेना, फास्ट क्या है? Food and agriculture sustainable transformation initiative. FAST is a collaboration F A O with U N agencies, ठीक है। तो ये क्लाइमेट फाइनेंस को इंक्रीज करके क्वांटिटी क्वालिटी फूड की इंप्रूव करना चाहते हैं, दैट इज फास्ट। अगला देखो फाइनेंस में सस्टेनेबल डेट कोलिशन इजिप्ट का है, not much relevant. Global shield against climate risk, यह है जी सेवन और वी ट्वेंटी का, क्या इंडिया मेंबर है? नॉट, इसको याद रखोगे। ग्लोबल शील्ड, शील्ड में इंडिया नहीं है। What is V twenty? V twenty है vulnerable twenty, it is a dedicatively cooperative initiative of economies जो कि सिस्टमेटिकली वल्नरेबल है क्लाइमेट चेंज के लिए, ठीक है। 2015 में एस्टेब्लिश किया गया था लीमा पेरू में। वी ट्वेंटी में अभी 58 इकोनॉमीज आपके हैं, ना कि 20, ये चीज भी याद रखेंगे। Basically risk insurance World Bank group ने अनाउंस किया था इसको shield financing facility. World Bank, G seven, V twenty सारी ही चीजें। अगला क्या है? Industry transaction programme, climate investment fund का है, not much relevant. Forest and land में यूएई और इंडोनेशिया ने आपका लाया है mangrove alliance for climate, India इसका मेंबर है, तो ये रोल ऑफ मैंग्रोव की अवेयरनेस आपका बढ़ाना चाहता है। एमएसी को याद रखोगे, मैक, ठीक है। मैक क्या है? UAE, Indonesia, India is a member mangroves के लिए। अगला है forest climate leadership partnership, India is not a member, not much relevant. Enact, enact याद रखोगे, एनेक्ट किसके लिए है? Again enact is forest and land के लिए, बस इतना ही याद रखेंगे। What is enact? Enhancing nature based solution for climate transformation. तो ये आईयूसीएन और जर्मनी लेके आए हैं, basically on nature based solution, बस इतना ही याद रखेंगे। Enact is nature based solutions, IUCN Germany, ये चार पॉइंट याद रखने।
हेल्थ एंड न्यूट्रिशन में नॉट मच रेलेवेंट। अजेती, अजेती क्या है? Africa just affordable energy transition. अब बहुत सारे अफ्रीका रीजन पे फोकस करते हुए, ये हमारे काम के नहीं है, ठीक है। एरिना के साथ, आईए के साथ मिलके अजेती है, ये अफ्रीका बेस्ड है बस, बाकी इसमें बहुत सारे थे बट नॉट मच रेलेवेंट। देखो एक है ग्लोबल वेस्ट इनिशिएटिव 50-50 बाय 250, ठीक है, 2050, 180 कंट्रीज हैं, ये भी ट्रीट और रिसाइकल पे फोकस कर रहा है, एटलीस्ट 50% of the solid waste in Africa by 2050। यानी नाम है ग्लोबल वेस्ट इनिशिएटिव 50 बाय 2050, बट है किसका? अफ्रीका का। बस इतना ही याद रखेंगे, दैट्स मोर देन एनफ। मोबिलिटी में देखो ये याद रखना है, Lotus, Lotus is what? Urban sustainable low carbon transport mobility. किस किस का है? S L O cat, BCG Boston Consultation Group and UNEP, EP. ये डीकार्बोनाइज करना चाहता है अर्बन मोबिलिटी को ताकि ग्रीन हाउस गैस वगैरह कम हो सके, ये सब हो सके, ठीक है। ए टू जेड कोएलिशन, ये क्या है? Acceleration to zero, zero what? Zero emission. तो क्लीन ट्रांसपोर्टेशन पे ये फोकस करना चाहते हैं। वर्ल्ड की लार्जेस्ट ट्रांसपोर्टेशन कोएलिशन है, 200 ऑर्गेनाइजेशन है। Basically they are focusing on zero emission vehicle declaration, Z E V declaration, ठीक है। ए टू जेड सिंपली याद रखो, A to Z is what, Lotus is what, ठीक है, बस। फिर देखो surge, surge is what, again COP 27 UN habitat, ये भी अर्बन एमिशन को रिड्यूस करना चाहता है। बीट द हीट, ये भी कोल कोएलिशन है, कूल कोएलिशन, हीट को कम करने के लिए, बस कुछ नहीं ज्यादा। क्लाइमेट मिटिगेशन में बहुत सारे हैं, आपको याद कौन सा रखना है? एक याद रखोगे लीड इट, लीड इट क्या है? इंडिया और स्वीडन ने होस्ट किया था low carbon transition of the industries, industries को लो कार्बन कैसे बनाया जा सकता है उसके लिए, ठीक है। लीड इट की फुल फॉर्म भी यही है, leadership for industry transition summit. Lead it simple सा याद रखोगे, India Sweden low carbon, launch by Sweden and India. अगला हमारा क्या है? मार्स। मार्स भी याद रखना है, मार्स है मीथेन अलर्ट रेस्पॉन्स सिस्टम। देखो हमने एक देखा था ग्लोबल मीथेन प्लेज, इंडिया ने ये नहीं किया है। ये एक नया सैटेलाइट बेस्ड सिस्टम है जो कि अलर्ट करेगा गवर्नमेंट कंपनीज और इन सबको कि भाई मीथेन यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपकी रिलीज हो रही है। यूएनईपी की इंटरनेशनल मीथेन ऑब्जर्वेटरी है, वो बताती है आपको कितना मीथेन आपका जा रहा है। Financial support European commission, US government से मिल रही है और ग्लोबल मीथेन हब से मिल रहा है। अगला क्या है? क्लाइमेट ट्रेस। ट्रेस क्या है? Tracking real time atmospheric carbon emission coalition, ठीक है। तो ये फॉर्मर यूएस वाइस प्रेसिडेंट का इनिशिएटिव है, कार्बन एमिशंस को ट्रेस कर रहा है, दैट्स इट। अवेयर, अवेयर है वाटर सिक्योरिटी से रिगार्डिंग, बस इतना ही। कॉप 27 में ही डब्ल्यू एम ओ के साथ, बाकी और कुछ ज़्यादा नहीं देखना अपने को। एक है एग्जीक्यूटिव एक्शन फॉर 2023 से लेके 27, early warning for action plan for all action plan, W M O का है। बेसिकली सेंडाई और रिस्क रिडक्शन को कैसे कम किया जा सकता है डिजास्टर को, उसी पे ये बात कर रहे हैं। इन्होंने कहा है कि 3.1 बिलियन अपन करेंगे, नॉट मच रेलेवेंट, ठीक है। अगेन देखो नेक्स्ट अपना डिक्लेयर्ड Biodiversity heritage sites in India, अब इसमें बहुत सारी साइट्स हैं, मुझे कोई ज़्यादा रेलेवेंट लगी नहीं क्योंकि बहुत सारे नाम है, फिर भी आई विल सी अगेन। और इसमें जैसे एक जो ध्यान रख सकते हो, घड़ियाल रिहेबिलिटेशन सेंटर, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट आपकी यूपी की डिक्लेयर करी गई है। देखो फिर हमारा बर्च पाइन फॉरेस्ट पचत नयन घर हिमाचल। मध्य प्रदेश में देखो अमरकंटक, मैकाल रेंजेस में है आपके, विंध्याचल सतपुरा के बीच में, ठीक है, लिंक करते हैं। नारो हिल्स याद रखोगे मध्य प्रदेश में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पटालकोट, देखो पठानकोट, पठानकोट और ये पटालकोट एमपी, ठीक है, पठानकोट कहाँ है वो भी देख लेना। और महाराष्ट्र में क्या है, नॉट मच रेलेवेंट, ऐसे ही वेस्ट बंगाल में भी ज़्यादा कुछ हमें मिला नहीं, ठीक है। उड़ीसा का याद रखोगे महेंद्रगिरी हिल। मणिपुर डेलोंग विलेज। असम का क्या है माजुली, और इसका क्या है मेघालय का क्वालकुर शेम केमिन। इतने याद नहीं रहते, डोंट वरी, ठीक है। साउथ में देख लो, चलिए कुछ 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 बता रहा हूँ। पूरब तली राय गोवा, ये याद रख लेना। Amirpur lake very very important Telangana. Athirappilly very very important Tamil Nadu. Harasaman ये भी याद रखेंगे, ठीक है। अरसामन केरला, यहाँ पे rare and endangered heritage tree Syzygium travancorum listed as critically endangered, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, ठीक है। रामसर साइट्स, अब इसमें बहुत सारी रामसर साइट्स दे रखी हैं और कुछ कुछ का वो, ये सारी इंपॉर्टेंट है। जैसे जम्मू एंड कश्मीर की याद रखनी है शिलबुग हाइगम, ठीक है, ये हो गया। मध्य प्रदेश की है यशवंत सिरपुर एंड साख्य सागर। मिजोरम की है पला, पला किंगडम तो इधर है बट ये इधर है मिजोरम। उड़ीसा की क्या है तामपारा, हीराकुंड, अंसुपा, सतकोशिया, सतकोशिया रिजर्व। अब देखो तमिलनाडु के बहुत सारी हैं, कौन कौन सी याद रख सकते हैं, सुचिंद्रम, वडवूर, चित्रनगुड़ी, Pichavaram, Karikali, Vellode, Gulf of Mannar, you know about it, Vembanad, ठीक है, कोतनकुलम। अब अगेन जितना याद रह जाए ठीक है, अदरवाइज नो। हाँ गोवा का याद रखेंगे नंदा लेक एंड महाराष्ट्र का है थाने। हाँ ये जरूर याद रख लेना। हाँ रंगन थीतू, रंगन थीतू किसका है, कर्नाटका, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बहुत सारे दे रखे हैं, मैं इसमें से कुछ भी आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप ध्यान में रखें। बहुत सारी जगह मैन मेड, देखो ज़्यादातर है man made, Karikali Tamil Nadu man made और बर्ड सेंचुरी 1972। जैसे पिचन परनी, ये चेन्नई और चेंगलपट के बीच में है। इतना नहीं कर सकते, ठीक है। मैंने थोड़ा थोड़ा सा मार्क किया है, हल्का सा वैसे चलते चलते दिखा देता हूँ बस कि मैन मेड, हाँ गल्फ ऑफ मन्नार, ये आप याद रखोगे, फर्स्ट मैरीन बायोडाइवर्सिटी रिजर्व है। वेम्बनूर आईबीए, दो तीन आईबीए है वो याद रख लेंगे। वेंगनथल ये भी आईबीए है, man made man made man made man made man made man made man made, ठीक है, कुछ नहीं करना इनका, मैन मेड। हाँ शिरपुर ये भी एक मैन मेड है, ये होलकर्स ने बनवाई थी। हाँ, अब धीरे धीरे आते आते ये नेचुरल कैरेक्टरिस्टिक्स ले चुकी है, पहले ये मैन मेड थी, अभी ये नेचुरल हो चुकी है। यशवंत सागर अगेन आईबीए भी है, सारा स्क्रीन यहाँ पे आता है। सतकोशिया ये आपकी महानदी रिवर पे है, बस आप इतना ही याद रखेंगे, सातकोशी, ठीक है। अंसुपा, अंसुपा एक नेचुरल वेटलैंड है, ऑक्सबो लेक है महानदी की, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है उड़ीसा की, ठीक है, महानदी के बिल्कुल बगल में पाई जाती है, ऑक्सबो लेक है। हीराकुंड आपकी मैनमेड है, महानदी रिवर पे है अगेन। तामपारा, इसकी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, तम्प, टैम्प, टैम्प ब्रिटिशर्स ने इसको बोला था, फ्रेश वाटर लेक है उड़ीसा की, ठीक है, बाद में इसको तमपारा बोलने लग गए थे, गंजम डिस्ट्रिक्ट में। ये एक डिप्रेशन है बेसिकली, धीरे धीरे ग्रेजुअली रेन वाटर से ये फिल हो जाता है ऐसे, ठीक है। Tampara Orissa, Ganjam district, Tamp and Tampara. Jammu and Kashmir की क्या थी, हाईगम, ये है झेलम पे, ये भी आईबीए है। सिल्टेशन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, इसीलिए अब ये लैंड मास में लगभग चेंज हो चुकी है लेक से। चलबुग, थाने, थाने का क्या याद रखना है, it is a natural and Thane creek flamingo sanctuary यहाँ पे है। रिवर है उल्हास रिवर, आईबीए है ये भी एक, सेंट्रल एशियन फ्लाईवे पाया जाता है, सेंट्रल एशिया से जो बर्ड जाते हैं उनके कंटेक्स्ट में, ठीक है, तो ये हो जाएंगे। नेक्स्ट इज रंगनतीतु, जो हमने देखा था उधर कर्नाटक की कावेरी रिवर पे ये है, आईबीए है, मगर क्रोकोडाइल भी यहाँ मिलता है। पला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, ठीक है, ये यहाँ पे लोकल पीपल्स हैं, मारा पीपल, मारा पीपल भी याद रखेंगे, मिजोरम, मिजोरम, मारा, पला, ठीक है, ये तीनों याद रखेंगे। Nanda lake it's of Goa, natural wetland है जुआरी रिवर पे। तो दैट्स इट। तो ये हो गया आपका सारा का सारा पीटी थ्री सिक्सटी फाइव की जितनी क्लासेस हो सकती है आई हैव टेकन। एंड इसके बाद जो भी क्लासेस रहेंगी स्टैटिक की, कंबाइंड क्लासेस जो मैं डालूंगा, you can watch them to revise as मतलब थोड़ा सा फास्ट रिविजन के लिए उनको आप देख सकते हैं। और uh, मिलते हैं जल्दी ही, ठीक है। Very best wishes for your paper, जैसे तैयारी करें। इन बिटवीन कुछ भी होता है you can just comment on any of the video, I will just check it out और अपन उसको देख लेंगे, ठीक है। बाकी बैच वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता ही है कैसे कनेक्ट करना है, there is no worry about it. So that's it for today and see you now soon, maybe tomorrow we will meet uh, with one month strategy. Till then, stay with stay healthy, goodbye, Jai Hind.